अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद फ़रहान और आप सभी का मोस्ट welcome आज की हमारी नई फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके सामने इस microphone का review करेंगे जो कि दोस्तों 2.4G की तरफ से आने वाली एक wireless Headband microphone है। दोस्तों अभी कुछ दिनों पहले हमने इसी टाइप की एक microphone की अनबॉक्सिंग और review की थी जो कि आहूजा की तरफ से आने वाली HBM sixty C C headband microphone थी। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो ऊपर आई टैब में आ रही लिंक पर क्लिक करें और चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। दोनों microphone बिल्कुल सेम है, लेकिन फ़र्क बस इतना है कि वो एक वायर्ड microphone थी और ये एक wireless microphone है। दोस्तों अगर से आप टीचिंग वीडियोस बनाते हैं या फिर व्लॉग्स बनाते हैं या फिर विजिट गाइड टाइप की वीडियोस बनाते हैं तो आपके लिए microphone बेस्ट हो सकती है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम सारी चीज़ें देखेंगे कि ये microphone आप किन किन डिवाइसेस में यूज़ कर सकते हैं, इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है और इसकी प्राइसिंग कितनी है। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि हमने ये microphone बनारस से किस शॉप से ली है। जी हाँ दोस्तों, हमने इस microphone को ऑनलाइन नहीं लिया है, बनारस की एक शॉप से मैंने इस microphone को लिया है। तो अगर आप बनारस के हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखें। मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप ये microphone कहाँ से ले सकते हैं बनारस में, वो भी एक रीज़नेबल प्राइस में। तो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि हमें इस microphone के साथ क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें एक यहाँ पर यूज़र मैनुअल मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये यूज़र मैनुअल है, ये चीज़ हमें इस बॉक्स के अंदर से मिलती है। फिर इसके बाद दोस्तों हमें एक ट्रांसमीटर मिलता है। आप देख सकते हैं ये है इस microphone का ट्रांसमीटर जिसमें microphone कनेक्टेड है। आप इसको करीब से देखिए कि ये ट्रांसमीटर देखिए यहाँ पर 2.4G transmitter लिखा हुआ है, wireless microphone, और यहाँ पर एक प्लस और माइनस की बटन बनी हुई है। इस बटन का क्या यूज़ है दोस्तों, आप इस बटन को यूज़ करके अपने microphone का गेन बढ़ा कर सकते हैं और घटा सकते हैं। तो microphone का वॉल्यूम आपको कितना रखना है, आप इस बटन को दबाकर कंट्रोल कर सकते हैं। और इस ट्रांसमीटर के अंदर आपको यहाँ पर एक स्विच दिख जाएगा ऑन ऑफ का, आप इसको ऑन भी कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। ये ऑन ऑफ स्विच हो गया। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये एक चार्जिंग पोर्ट है, तो आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं। तो ये एक चार्जेबल ट्रांसमीटर है, आप देख सकते हैं। फिर इसके बाद हमें दोस्तों यहाँ पर एक रिसीवर मिलता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी 2.4G की ब्रांडिंग है। और यहाँ पर अगर हम साइड में देखें तो यहाँ पर हमें एक ऑन ऑफ स्विच मिल जाता है, जिससे हम इस रिसीवर को ऑन भी कर सकते हैं, ऑफ भी कर सकते हैं। साथ ही साथ हमें यहाँ पर एक यूएसबी पोर्ट मिल जाता है, जिससे हम इस रिसीवर को चार्ज कर सकते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर एक हेडबैंड मिल जाता है, जो कि हम लोग यहाँ पर ट्रांसमीटर इसी में लगाते हैं। तो हेडबैंड हमें मिल जाता है इस बॉक्स के अंदर। फिर इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर two in one USB cable मिल जाता है, जिससे हम अपने ट्रांसमीटर और रिसीवर को एक साथ ही चार्ज कर सकते हैं। फिर यहाँ पर दोस्तों हमें 6.5 mm का कन्वर्टर मिल जाता है, जो कि मैं रूम में छोड़ा आया, नीचे रूम में उसको छोड़ा है, स्टूडियो में नहीं लाया, तो मैं यहाँ पर स्क्रीन पर नहीं दिखा पा रहा हूँ। आप इमेज देख सकते हैं, ये हमें इस बॉक्स के अंदर से मिलता है।
तो ये सारी कुछ चीज़ें थी दोस्तों जो कि हमें इस microphone के साथ मिलती है, इस microphone के बॉक्स में मिलती है। अब बात करते हैं कि दोस्तों हम इस microphone को किस तरीके से पेयर करेंगे। देखिए इसकी पेयरिंग जो है बहुत ही सुपर फास्ट है, तो किस तरीके से करते हैं आइए देख लेते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग देखेंगे कि इसको हम लोग पेयर किस तरीके से करेंगे। ये ट्रांसमीटर है, ये रिसीवर है और ये हेडबैंड है। तो आइए सबसे पहले हेडबैंड को हम लोग यहाँ पर ट्रांसमीटर में लगा लेते हैं। किस तरीके से लगाना है आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक लॉक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर हेडबैंड में एक लॉक है और यहाँ पर अगर से हम ट्रांसमीटर में देखें तो आप देख सकते हैं कि लॉक होल्डर है। तो हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगाना है। आप देख सकते हैं इसको हम लोग यहाँ पर इस तरीके से लगाएंगे और यहाँ पर हम लोग ऊपर की तरफ प्रेस कर देंगे थोड़ा सा। तो हमें यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा ट्रांसमीटर जो है वो हमारे हेडबैंड से लॉक हो चुका है। तो हमने कुछ इस तरीके से कर लिया, ठीक है दोस्तों। अब देखिए पेयर करने की बात आती है, तो सबसे पहला काम हमारा यहाँ पर ये है कि हम लोग ट्रांसमीटर का स्विच ऑन करेंगे। तो ये देख सकते हैं कि ट्रांसमीटर का स्विच है, ऑफ है भी, ऑन करते हैं। तो हमने इसको ऑन कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ब्लू लाइट ब्लिंक कर रही है। तो ब्लिंक कर रही है, इसका मतलब कि ये अभी पेयर नहीं है। तो अब हम लोग रिसीवर उठाएंगे। तो ये हमारा रिसीवर है और रिसीवर देखिए हम लोग जैसे रिसीवर ऑन करेंगे ये जो लाइट ब्लिंक कर रही है दोस्तों वो ऑन होकर रुक जाएगी एक जगह। आप देख सकते हैं कि ये पेयरिंग कितना फास्ट करता है। मैं यहाँ पर देखिए रिसीवर का ये स्विच है, इसको ऑन करता हूँ, ऑन। तो आप देख सकते हैं हमारी microphone पेयर हो चुकी है। देखिए अब हमारे ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों की लाइट जो है वो ऑन होकर रुक चुकी है। इसका मतलब कि हमारी microphone पेयर हो चुकी है। तो दोस्तों अब हमने microphone को पेयर कर लिया है। आप देख सकते हैं कि दोनों रिसीवर और ट्रांसमीटर में लाइट ऑन हो चुकी है। यहाँ पर अच्छी खासी लाइटिंग है, हो सकता है आपको ना दिख रहा हो। तो हमने ये microphone ट्रांसमीटर और रिसीवर को पेयर कर लिया है। तो अगर से आपको ये microphone मोबाइल फ़ोन में यूज़ करनी है तो इसके लिए आपको 3.5 mm ऑडियो स्प्लिटर परचेज़ करना होगा। तो आप ये परचेज़ कर लिए, इसकी मदद से आप अपने मोबाइल फ़ोन में इसको वायरलेसली यूज़ कर सकते हैं। तो स्प्लिटर में हम लोग दोस्तों इसको microphone के पोर्ट में ही कनेक्ट करेंगे और इसको अपने मोबाइल फ़ोन में यूज़ करेंगे। दोस्तों अगर से आप कैमरे से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो कैमरे के लिए आप इसको डायरेक्ट ही कनेक्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टी आर एस यहाँ पर पिन दी गई है, तो टी आर एस जो है हमारे कैमरे और लैपटॉप में लग सकती है। तो अभी मोबाइल फ़ोन में लगाना है तो आप यहाँ पर स्प्लिटर में मोबाइल फ़ोन का जो पिन है उसमें आप इसको इस तरीके से कनेक्ट कर लें। अभी आपको जो ऑडियो क्वालिटी सुनाई दे रही है दोस्तों वो हमारी बोया की B Y M one microphone है। तो अभी हमने microphone सिर्फ पेयर किया है, अभी मैंने स्विच नहीं किया इस microphone पर। तो आइए सबसे पहले हम microphone सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग ऑडियो स्विच करेंगे, ठीक है। तो अभी बोया बी वाई एम वन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, बोया बी वाई एम वन लिखा है। जैसे हम यहाँ पर इस microphone पर स्विच करेंगे आपको स्क्रीन पर नाम लिखा आ जाएगा कि उस टाइम किस microphone की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। तो आइए हम लोग स्विच कर लेते हैं इस microphone पर।
दोस्तों अब हमने स्विच कर लिया इस microphone पर, जो कि हमारी 2.4G की तरफ से एक wireless Headband microphone है। तो अभी जो आपको ऑडियो क्वालिटी मिल रही है वो इसी microphone से मिल रही है। दोस्तों आपको यहाँ पर मैंने दिखाया था कि एक प्लस और माइनस की बटन है, आप इस प्लस और माइनस की बटन को यूज़ करके अपनी ऑडियो को कम और तेज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर चेक करें, आप देख सकते हैं मैं इसको ऑडियो को धीमा कर लेता हूँ, अभी फुल हो रही है। और अगर हम इसको धीमा करना चाहें तो आप देख सकते हैं हमने साउंड को यहाँ पर धीमा कर लिया। हेलो हेलो हेलो, धीमी आवाज़ हो गई। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ऑडियो को धीमा तेज़ कर सकते हैं। अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले इसको अभी वॉल्यूम को डाउन किया था और वॉल्यूम अप कर लिया। तो ये बेस्ट फीचर है इस microphone का कि आप यहाँ से ही अपने microphone का वॉल्यूम जो है डेसिबल इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ऑडियो क्वालिटी आपके सामने दोस्तों, अगर आप ब्लॉगिंग वीडियोस बनाते हैं या फिर विजिट गाइड्स वीडियो बनाते हैं तो ये microphone आप परचेस कर सकते हैं। तो ये थी इस microphone की क्वालिटी। अब हम लोग बात करते हैं कि दोस्तों की इस microphone की रेंज कितनी है। आपको पता है कि ये एक wireless microphone है और wireless microphone होने की वजह से इसकी कोई ना कोई तो रेंज होगी ही। तो अगर से हम इसको बोया microphone से कंपेयर करें, बोया microphone की जो कॉर्ड लेंथ होती है या फिर आप वायर लेंथ बोलें तो उसकी वायर लेंथ जो होती है वो लगभग सिक्स मीटर्स होती है, ट्वेंटी फीट्स होती है। और इस microphone की जो रेंज है वो फोर्टी से फिफ्टी मीटर्स के बीच में लाई करती है। मतलब कि अगर सिर्फ बोया microphone को हम लोग सेवन टाइम्स मल्टीप्लाई करें, मतलब कि सात बोया microphone का तार जितना लंबा जाएगा उसके वायर लेंथ के बराबर इसकी रेंज है। तो इसकी रेंज जो है आठ बोया microphone के बराबर है। तो काफ़ी ज़बरदस्त microphone है दोस्तों, ठीक है। और इसकी बैटरी की बात करें हम तो इसकी बैटरी अगर आप इसको फुल चार्ज करते हैं एक बार तो कंटिन्यूसली नॉन स्टॉप अगर आप यूज़ करेंगे तो सिक्स आवर्स तक इसकी बैटरी आपको बैकअप दे देगी। तो सिक्स आवर तक आप इसको कंटिन्यूसली यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे ये microphone हमने बनारस में कहाँ से लिया। अगर से आप बनारस से हैं और चाहते हैं इस microphone को परचेज़ करना तो मैंने इस microphone को मदनपुरा अपने Faheem Bhai के शॉप से ली है। आपको स्क्रीन पर Address शो हो रहा होगा, आप चाहें तो इस Address पर जाकर इनसे microphone परचेज़ कर सकते हैं। और कोई भी टाइप की क्वेरी है, इनके पास देखिए काफ़ी सारे YouTubers के लिए भी प्रोडक्ट्स हैं और इसके अलावा भी इनके पास ब्लूटूथ स्पीकर्स हैं, हेडफोन्स हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहा होगा, आप चाहें तो इनसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो इनसे बात करिए, प्राइस वगैरह ये आपको सारी चीज़ें बता देंगे, क्योंकि ऑनलाइन जो चीज़ होती है ऑनलाइन का दाम अलग होता है और ऑफलाइन का दाम अलग होता है। तो आप इनसे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। For more inquiry you can contact on this mobile phone number. ये दोनों मोबाइल फ़ोन नंबर है, आप इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं इनसे, ठीक है दोस्तों।
और दोस्तों इनकी शॉप का जो Address है मैंने गूगल मैप की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप चाहें तो गूगल मैप के ज़रिए भी इनके शॉप तक पहुंच सकते हैं। सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, मोबाइल फ़ोन नंबर, Address और Address का गूगल मैप लिंक, सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर से आप बनारस से नहीं हैं और इस microphone को लेना चाहते हैं तो अमेज़ॉन की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, ये चीज़ आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो इस microphone को पेयर करने के बाद अब तक जितनी भी ऑडियो क्वालिटी आपको सुनाई दे रही थी वो सारी इसी microphone की ही ऑडियो क्वालिटी आपको मिल रही थी। I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करना चाहें तो कर सकते हैं और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें। Thank you for watching this video.